तो क्वेश्चन है कि how much water should be filled in a container of height 21 centimetre. तो एक कंटेनर है 21 सेंटीमीटर का, 21 सेंटीमीटर का एक कंटेनर है। सवाल पूछा जा रहा है इसमें कितना पानी डाला जाए कि ये आधा भरा हुआ नजर आए। ऐसा नहीं बोला कि आधा भरना है, आधा कोई, कोई भी आदमी अगर यहाँ से देखेगा तो उसको लगे कि आधा भरा हुआ है आधा खाली है। इसके लिए इसमें कितना पानी डाला जाए? चार ऑप्शन है इसके। एक है 8 सेंटीमीटर, दूसरा है 10.5 सेंटीमीटर यानी 21 का आधा, तीसरा है 14 सेंटीमीटर और चौथा है 12 सेंटीमीटर। अक्सर इसके तीन जवाब मिलते हैं, एक बिल्कुल गलत, एक गलत और एक ठीक। तीसरा जवाब कम ही मिलता है, अक्सर दो ही जवाब मिलते हैं, दोनों गलत वाले। ठीक है, इस क्वेश्चन को ट्राई करो, बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। I repeat, Hindi में भी इंग्लिश में भी। इंग्लिश में तो लिखा हुआ है, हिंदी में अगर मैं रिपीट करूँ, 21 सेंटीमीटर के कंटेनर को पानी से कितना भरें? पानी का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चार बाई तीन है, ग्लास का तीन बाई दो होता है अक्सर, ठीक है, बट कोई जरूरी नहीं है। पानी का चार बाई तीन है और ग्लास का तीन बाई दो रहता है अक्सर, ठीक है। तो कितना इस कंटेनर को हम भरें कि ऊपर से देखने वाले आदमी को ये आधा भरा हुआ और आधा खाली नजर आए। आधा भरा आधा खाली है ये उससे मतलब नहीं है, आधा भरा और आधा खाली नजर आए, ठीक है। तो इसके लिए इसको कितना पानी भरा जाए, ट्राई करो जरा इसको, बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। मतलब जो है वो तुम खुद सोचो अब, मतलब क्या है। इंग्लिश लैंग्वेज में तुम्हारे सामने क्वेश्चन है, अब वहाँ पे तुम्हें एग्जामिनर थोड़ी बोलेगा मतलब क्या है, फिर भी मैंने तुम्हें हिंदी में एक्सप्लेन कर दिया है। ऊपर इसमें कितना पानी डालें कि ऑब्जर्वर को ये आधा भरा हुआ और आधा खाली नजर आए। अब इसका क्या मतलब है ये तुम खुद ही कॉम्प्रीहेंड करो, ठीक है। ज्यादा ना होने के कारण हमें इसको अब लेना पड़ेगा क्योंकि अपने सिर्फ पाँच मिनट ही रह गए। देखो जरा बच्चों, किसी का जवाब आया? आ, एक जो बच्चे का जवाब आया 14 सेंटीमीटर, तुम्हारा एक बच्चे का आया 8, तो मृदु-, मनीष तुम्हारा बिल्कुल गलत है, आ, मृदुल तुम्हारा भी गलत है, लेकिन बिल्कुल गलत नहीं है, ठीक है। वही जवाब है जो अक्सर बच्चे गलत देते हैं, ठीक है। अब देखो इसमें कैसे करेंगे। एक जवाब जिसमें सबसे घटिया जवाब है वो है कि सर आधा भर दो, है ना। अगर आपको इसको आधा भरा हुआ नजर आया था, खाली नजर आए तो आधा भर दो, यानी कि साढ़े दस भर दो, तो वो तो बिल्कुल ही वाहियात जवाब हो गया, वो तुम्हें मालूम पड़ जाएगा क्यों वाहियात जवाब है। एक बच्चे क्या बोलेंगे, सर इसको एच तक भर देता हूं मैं, जैसे मृदुल ने किया होगा, इसको भर दिया एच तक। अब ये आदमी तो इसको हवा में देख रहा है, तो इसको ये कितना नजर आएगा, इसको ये नजर आएगा एच, क्योंकि ये हवा में देख रहा है तो हवा का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1 और पानी से डिवाइड कर देंगे तो चार बाई तीन से डिवाइड कर देंगे। अब इसको ये नजर आना चाहिए आधा, आधा कितना है इक्कीस बाई दो, तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे? Three h by four is equal to इक्कीस बाई दो, ये हो गया सात, ये हो गया टू तो एच का वैल्यू यहाँ से निकल के आ गया फोर्टीन सेंटीमीटर जो कि गलत जवाब है। गलत जवाब क्यों है? अब देखो जरा, अगर तुमने इसको 14 सेंटीमीटर तक भर दिया, भाई कोई भी चीज़ तुम्हें आधी भरी, आधी खाली कब नज़र आएगी? या तो उस पर मार्किंग हो गई, है ना? अब मार्किंग थोड़ी देख रहे हैं, अगर तुम विजुअली देखोगे तो तुम्हें आधी भरी, आधी खाली कोई चीज़ तब नज़र आएगी जब, हाँ वैदिक गलत जवाब गलत है, आधी भरी आधी खाली कब नज़र आएगी तुम्हें? जब हवा भी तुम्हें उतनी नज़र आए और पानी भी तुम्हें उतना नज़र आए। अगर तुमने इसको 14 सेंटीमीटर भर दिया तो मैं मानता हूँ कि तुम्हें पानी जो है वो साढ़े दस सेंटीमीटर का नज़र आएगा, इक्कीस बाई दो का नज़र आएगा। लेकिन हवा कितनी बची पीछे? हवा बची सिर्फ़ सात सेंटीमीटर तो ये इक्वल तो नज़र नहीं आएगा। तुम्हें लगेगा पानी भरा हुआ है साढ़े दस और हवा भरी हुई सात तो तुम्हें इक्वल नज़र नहीं आएगा। तुम्हें गलती समझ में आ रही तुमने क्या गलती की यहाँ पर मृदुल? तुमने ये यहाँ पर बोला है कि तुमने पता किसका आंसर निकाल दिया? किसको मैं कितना भरूं कि मुझे ये साढ़े दस सेंटीमीटर भरा हुआ नज़र आए? मैंने ये नहीं बोला कि इसको कितना भरूं, ये साढ़े दस सेंटीमीटर भरा हुआ नज़र आए। मैंने बोला कितना भरूं कि ये आधा खाली आधा भरा नज़र आए, यानी कि हवा भी उतनी आनी चाहिए और पानी भी उतना आना चाहिए। तो इसको कैसे करेंगे? देखो जरा, बड़ा इंटरेस्टिंग इसका सॉल्यूशन है। इसको हम कैसे करेंगे? इसको हम बोलेंगे हमने एच भर दिया। तो अगर हमने इसको एच भर दिया, ठीक है, इसको हमने एच भर दिया पानी से, तो अब हवा कितनी रह गई? हवा हमारी रह गई है एच माइनस एक्स। तो यहाँ पर अगर हम इसका सॉल्यूशन निकालें, है ना, ऐसे सॉल्यूशन, तो यहाँ पर हमारी जो हवा है वो रह गई है एच माइनस एक्स। ये क्या है? हवा। और पानी हमें कितना नज़र आएगा? एच, हम यहाँ पे देख रहे हैं, हवा में देख रहे हैं, तो हवा का वन और divided by four by three, पानी हमें इतना नज़र आएगा, इतना हमें पानी नज़र आएगा, हवा में इतनी नज़र आएगी। तो दोनों जो नज़र आ रहे हैं वो बराबर होने चाहिए, है ना। तो एच माइनस एक्स हमें हवा नज़र आ रही है, हवा तो हवा ही है, वो तो जितनी है उतनी नज़र आएगी। पानी जो है वो एच का है, लेकिन हमें नज़र कितना आएगा? एच। हवा में कन्वर्ट करें तो हवा से मल्टीप्लाई कर दिया, पानी से डिवाइड कर दिया। तो यहाँ पे हम क्या करें, क्या करेंगे, ये इसको इधर लेके जाएँगे, इसको इधर लेकर के आएँगे, ठीक है। तो h minus x is equal to, sorry मैंने यहाँ पे एच माइनस एक्स गलती दिया ना, हाँ अरे अरे ये तो मैंने गड़बड़ कर दिया। एच माइनस एक्स नहीं होगा यहाँ पे, ये कितना होगा? 21 माइनस में एच, हवा कितनी नज़र आएगी? 21 माइनस में एच, 21 माइनस में, अगर तुमने एच भर दिया तो हवा कितनी हुई? 21 माइनस में एच। और ये पानी कितना नज़र आएगा? है तो एच, लेकिन नज़र कितना आएगा? एच इंटू में वन अपॉन में फोर बाई थ्री। तो अब लिखेंगे 21 is equal to h plus में ये कितना हुआ? थ्री एच बाई फोर। तो यहाँ पर हो गया 21 is equal to seven h by four और एच का वैल्यू आ गया ट्वेल्व सेंटीमीटर। अगर हम इसको 12 सेंटीमीटर भर देंगे तो हवा कितनी नज़र आई? 9 सेंटीमीटर की। और ये 12 कितना नज़र आएगा? 12 इंटू में वन अपॉन में चार बाई तीन, तो कितना नज़र आएगा? तीन ऊपर जाएगा तो ये भी 9 नज़र आएगा। तो अगर इसको मैं 12 भर दूँ तो हवा भी 9 बच गई और ये बारह का नौ नज़र आएगा। ये मैं यहाँ पे तुम्हें दिखा रहा हूँ, बारह कितना नज़र आएगा, नौ नज़र आएगा। तो ये हमारा बारह सेंटीमीटर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। फोर्टीन वाले ने क्या गलती की वो समझ गए तुम? फोर्टीन वाले ने क्या गलती की है? फोर्टीन वाले ने गलती ये की है, उसने उसको साढ़े दस सेंटीमीटर भर दिए। अगर फोर्टीन भर दोगे, साढ़े दस तुम्हें नज़र आ रहा है तो हवा तुम्हें सात ही नज़र आएगी, तो इक्वल नज़र नहीं आएगा, ठीक है। सर क्वेश्चन कहना क्या चाहता है समझ नहीं आया। ठीक है, ये हमें 14 सेंटीमीटर अगर हम इसको भर देंगे।